आप सब का शुक्रिया वीडियो पे आने का काफी दोस्तों का एक ही सवाल था कि हमें जी वो गजल बताएं आपके हम बिच्छडे तो शायद भाई मैं वो गजल तो नहीं बता सकता लेकिन मैं आपको राग बताऊंगा इसका सरगम पल्टा बताऊंगा इसका वादी समबादी बताऊंगा इसका मैं नियाज का सुर बताऊंगा इसकी मैं जाती आपको बताऊंगा और इसका मैं ठाट बताऊंगा ये किस ठाट से है या है ठीक है लोज राग भूपे शिरी राग भूपे शिरी का बादी सुर पा संबादी सुर इसका सा है ठीक है जाती इसकी औरब औरब है ठीक है سی شاہ rep Samuel करेंगे तो नियाज का सुर्च होता है वो राग में बहुत जरूरी होता है कुछ रागों में बताया कुछ मैं नहीं बताया चले वो बिजब मैं रियू न्योज करूंगा उनको दुबारा करूंगा सरकंपल्टे के साथ फिर मा आपको बता दूंगा न्याज का सुरु है पासा जो वादी है वही इसके न्याज का सुरु ठीक है शुरू करते हैं हम रागो सारी गाप धासा हरो हो गया ब्रो देखते हैं साधा पधाप गरेशा अब भी आप इसको दोबारा टाच करके लगाएंगे तो ये मतलब कि बितर रहेगा आपके ये राग घंगीर राग है ये काफी तो इसके अंदर अगर आप साधा भी चले जाएंगे साधा मतलब ऐसे सारे का पधा साधा पगरेशा कुछ भी नहीं है ठीक है लेकिन ये आप साध लगा लेंगे सारे का पधा साधा पधा पगरेशा अभी पकड़ साधा पधा साधा पधा साधा पधा पगरेशा अभी हम इसका सरकम पल्टा करेंगे सरकम पल्टा भी जरूरी है ठीक है तो जितने भी मेरे बहन भाई हैं आप सबसे रिक्वेस्ट है गुजारिश है कि यर मैं फिल्मी गाने शाने नहीं कर सकता इस चैनल पर और ना मजबूर किया करें चले मैंने राग बता दिया आपको अभी आप फुद ढून लेना गजल को गजल भी इतनी मुश्कल नहीं है ढूनने इसमें ठीक है पिछाने ऑर फूर्ट यार्ट मुझे इतनी नहीं आती तो शूर्ड Cup भी इतनी पीडा कर्कंद्व ना मज़ले अकर्ट राग कि इस में भी आपको यहां रोजा इसमें आपको अणरे अने काया कूंद्ध सकत्सक्राइश तो खुदा आप सब को खुश रखे तो जितनी भी आती है बोल लेता हूँ मुश्किल से ठीक है तो खुदा आप सब के साथ हो शुक्रिया वीडियो पियाने का और मैं बताता चलूँ ये जो राग है बुपेशिरी ये बजाते खुद ठाट है ठीक है ये चारो कैशि अलग है ठाट और ये लग है ठीक है और ये 42 ठाट उमें आता है ये वाला राग ठीक है कुछ लोग तो कहते है ना के हम बताएंगे तो मैंने तो काफी खुदा की मेरे बानी से राग बता दी है ठाट के 32 के भी बता दी है ये भी बत्रों को भी काफी ठाट मैंने बता दिया आपको तो आप सबका वीडियो पे आने का शुक्रिया थैंक यू